हेलो गारिस, वेलकम बैक टू दे वीडियो, आज इस वीडियो पर हम BSC Second Year Physics के अंदर जो आपका Geometrical Optics है, उसके अंदर आपके एक Unit आती है Monochromatic Aberration in Images वाली, तो उसके यहाँ पर हम Important Questions देखने वाले, अब यह Question आपका Generally Short में आपको मिलेगा जो आज इस वीडियो पर हम Question क्या रख है, बोला है कि What do you mean by Monochromatic Aberration, फिर बोला है कि What are the Types of Monochromatic Aberration, तो पहले तो आपको Monochromatic Aberration के आपर Definition बतानी है, उसके बाद आपको बताने कि Monochromatic Aberration आपके कितने Types के आपर होते है, ठीक है, इससे पहले हमने यहाँ पर IPC's के अंदर देखा था Astronomical Telescope का, यह Aberration क्या होता है, और कितने Type के आपके यहाँ पर Monochromatic Aberration देखने को मिलते है, अब सबसे पहले हम Monochromatic Aberration के आपर बात करें, तो हमें पहले समझना है कि Monochromatic मतलब क्या हुआ, Monochromatic कहने का मतलब है कि यह Light of Single Color, वो Light जिसका Single Color है, एक ही Color है, उस हम कहते है Monochromatic Light, तो उसमें Aberration देखने को मिलता है, उसे हम कहते है, यहाँ पर Monochromatic Aberration, Aberration हुआ क्या? Aberration आपका Defect ही हुआ है, कि जब आपका यहाँ पर कोई Object Incident कर रहा है किसी Lens बे, तो Image आपको यहाँ आपको Clear नहीं देख पा रही है, Images आपको यहाँ पर Clear नहीं देख पा रही है, वह ही जो आपको Shortcomings of the Lens, जो आपको Aberration या Defect देखने को मिल रहा है, Images में, जो Lens नहीं यहाँ पर Form कर रहा, तो हो क्यों रखा? क्योंकि Lens के यहाँ पर कुछ Inherent Shortcomings है, और Shortcomings आपके कुछ भी हो सकती है, इस Aperture वगरा हो गया, कुछ भी आपको यहाँ पर Shortcomings हो सकती है, Lens की, तो उसके कार Aberration that occur with monochromatic light, वो Aberration जो आपको monochromatic light के थुरू यहाँ पर मिल रहा है, उसे हम कहते है monochromatic aberration, Aberration through monochromatic light मतला वो lights का single color है, तो उसके द्वारा जो आपको यहाँ पर Aberration, उसके कारण जो आपको यहाँ पर defect देखने को मिल रहा है, उसे हम कहते है monochromatic aberration, तो इस Simple सी आपकी य पर monochromatic aberration होते, पहला है आपका spherical aberration, दूसरा होते है आपका coma, थर्ड है आपका यहापका यहापकर कौन सा, estimagatism, फोर्थ है आपका यहापकर curvature और फिफ्थ है आपका यहापकर distortion, तो यह 5 टाइप के आपके हमें यहापर और भी defects बताने है, ठीक है तो खाली spherical aberration का हमें introduction देंगे कि spherical aberration की definition क्या होती है और figures हमें यहापर show कर सकते कि spherical aberration आपका क्या होता है, ठीक है तो spherical aberration की अगर हमें यहापर definition देखे तो बोला है कि the failure of the lens to form a point image of an axial point object की lens का वो failure जिसमें आपका point object की एक point image नहीं बन पाती है, वो होता है आपका spherical aberration इसमें generally जो आपकी images बनती है वो आपकी blurred images बनती है, धूनली type की आपकी images बनती है, spherical aberration पे chromatic aberration में क्या होता है, उसमें आपकी colored images बनती है, उसमें आपकी अलग-अलग focal length में colored images बनती है बात करें तो इसमें आपका Axial Point Object है इसमें आपका क्या हो रहा है इसमें आपका एक Point Images नहीं बन पा रही है इसमें आपका अलग-अलग focal length में आपका क्या बन रहा है एक Images फॉर्म हो रही है जो हमें Blood Images के पर देखें की जमें आपकी स्क्रीन प्लेस करेंगे तो tô Blood Image देखने के कारण यह आपका यहां पर जो Aberration है यह आपका Spherical Aberration है तो यहीं चीज़ आपका बोला है तो failure of the lens to form a Point Image of an Axial Point Object ठीक है अगर इस फिकर की बात करें तो इसमें होगा रहा है इसमें आपके दो जैसे ये रे और ये रे ये दोना आपकी marginal race है तो इसका जो focal length होता है इसका focal length आपका काम होता है ये जो आपकी focal length है ये आपका बहुत काम है लेकिन अगर हम para-exile race की बात करें तो इसका focal length आपका यहाँ पर ज्यादा है तो इसका focal length अगर हम देखे तो यह यहाँ आपका meet कर रहा है तो यह आपका focal length है fm का जो बहुत छोटा है in comparison to para-exile race के focal length से ठीक है तो इसके बीच अगर हम screen place करेंगे तो हमें यहाँ पर blurred images दिखती है तो blood images बता रहा है कि यह आपका spherical aberration यहाँ पर हो रहा है similarly आपका यहाँ पर हो रहा है इसमें देखो यह आपका point object है इसमें भी आपकी दो type की race आ रही है एक आपका para-exile race है और दूसरा आपका marginal race है जो आपका यहाँ पर axis से यह आपका optical center से पास होके जा रहा है तो इससे बहुत दूर, axis से बहुत दूर वाला कौन से है? marginal race है और axis की जो आपर path से जा रहे है उसमें कहते है peraxial race तो जो marginal race का यहाँ पर focal length है वो आपका कम है क्योंकि marginal race का focal length अपका यहाँ पर meet कर रहा है आई-म पे और यहे कुछा है अपका para-exile का focal length है जो आपका यहां meet कर रहा है बहुत दूर, तो जो आपका para axial का focal length होता है वो आपका ज़्यादा होता है और marginal raise का जो आपका focal length होता है वो कम होता है, ठीक है, तो इसके कारण के और हमें आपर blurred images मिल रही है, हमें आपर clear image नहीं मिल पा रही है, जो हमें defect show कर रहा है और इस defect काम कहते है, spherical aberration तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पूरा figure अच्छे से दिखाना है, spherical aberration पर तो इतना ही लिखो, बहुत से यह आपका इतना से ज़्यादा आपको लिखने के जरूरत नहीं है, क्योंकि और भी आपके defects आते है, जैसे coma, stigmatism तो यह भी हमें आपर explain करने, तो इतना detail में हमें इस question पर आपर नहीं जाना है क्योंकि हमें आपर और भी हमें defect explain करने है, तो spherical aberration में हम इतना ही लिखेंगे definition हो गया, उसके बाद आपको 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 अच्छे से figure बताने, इसमें बताने है कि आपके जो marginal race है, उसका focal length अपको कम हो रहा है और जो आपके यहाँ पर para-exile race है, इसका focal length अपका जाद है, ठीक है, तो उस कारण हमें यहाँ पर क्या मिल रही है, blood images मिल रही है, similarly आपका यहाँ पर हो रहा है point object के लिए, इसमें भी हमारे para-exile और marginal race है, इसका focal length पर difference है, उस कारण हमें यहाँ पर blood images भी, blood images यहाँ पर मिल रही है point object की, ठीक है, तो यह होता है आपका यहाँ पर spherical aberration, second stop का defect आता है, उसमें कहते है, coma defect, coma defect क्या होता है इसके बारे में आपका लिखा है कि when a lens is corrected for spherical aberration, it produces a point image of a point object situated on its principal axis, जब आपका length correct किया जाता है spherical aberration के लिए, तो आपका point images बनाएगा point object के लिए, जो आपके principal axis में हाँ पर situated है यह हमें पता है, spherical aberration का, कि spherical aberration आपका सही होगा, तो आपके point object की वहाँ पर point images देता है, फिर लिखा है it however for years to give a point image of a point object situated slightly off the axis, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि आपको point images यहाँ पर नहीं मिलती है, क्यों, क्योंकि आपके यहाँ पर point object है, आपका axis is slightly off रहता है, मतलब axis से आपका यहाँ पर दूर रहता है तो object के यहाँ पर axis से दूर रहने हैं कारण आपको यहाँ पर, अलग-लग points में आपको images देखने को मिलती है मतलब आपके यहाँ पर जो race meet कर रही है को आपके different different points में आपर meet कर रही है ठीक है तो इस type of defect को हम कहते है आप पर comatic error या coma defect तो यही पर लिखा है image of such a point object is found to have a comet like shape जो आपके यहाँ आप images देखने को मिलती है आपके यहाँ पर comet shape की मिलती है तभी हम इस defect को कहते है coma defect या comatic error ठीक है ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि आपके यहाँ पर object है आपका axis से बहुत दूर है तो axis से बहुत दूर होने के कारण हो क्या रहा है यह जो आपके यहाँ आपर images मिल लिए आपके different points में आपर meet कर रही है यह जो आपके raise से आपर meet कर रही है यह आपके different points में आपर meet कर रही है ठीक है फिर क्या लिखा है coma arises because different zones of a lens produce different lateral magnification zones क्या हुआ zones जैसे आपके 1-1 zone हुआ 2-2 आपका zone है 3-3 आपका zone है तो यह जो आपके यहाँ से raise pass हो रही है जैसे 1-1 से आपके raise pass हो रही है यहाँ पर meet कर रही है फिर आपके 2-2 से आपके raise pass कर रही है फिर यहाँ पर meet कर रही है फिर 3-3 zone से आपके यहाँ पर जा रही है फिर यहाँ पर meet कर रही है तो यह आपके zone होए जैसे 3-3 आपका जोन हो गया, 1-1 जोन है, 2-2 जोन है, तो आपके different type के आपके zone है, ठीक है, तो लिखा है इन figure था raise from a point 0-1 and passing through different zones, 1-1, 2-2, 3-3, etc. sector of the lens are focused at different point i1, i2, or i3, तो आपके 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 होता है, इसके definition क्या लिखी है, बोला है कि when a point object is situated far of the axis of the lens, its image consists of two mutually perpendicular lines at a distance from each other and lying in perpendicular planes this defect is known as astigmatism जब आपका point object कहा situated है far of the axis अगर हम इसका figure देखे तो इस टाइक आपको कुछ figure है है आपर बोला कि when a point object is situated far of the axis यह आपका axis होगी है lens का यह आपका lens है यह आपका axis है और जब आपका point object यहाँ पर axis से बहुत दूर है जब आपका point object axis से यहाँ पर बहुत दूर है तो लिखा क्या है when a point object is situated far of the axis of the lens its image consists of two mutually perpendicular lines जो इसकी image आपकी बन रखी वो आपके दो mutually perpendicular lines से बन रखी है क्या कौनसी एक आपकी M है आपकी horizontal line है और एक आपकी S है जो आपकी आपकी यहाँ पर perpendicular lines है तो यहीं लिखा है its image consists of two mutually perpendicular lines at a distance from each other जो आपके कुछ-कुछ distance में यहाँ पर है and lying in perpendicular planes ठीक है तो इसमें अगर हम देखे जो आपकी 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 point object की image बन रखी है astigmatism defect क्यों हो रहा है क्योंकि आपका point object है यह आपका यहाँ पर axis से बहुत दूर है यहीं चिसलिख है definition क्या है when a point object is situated far off the axis of the lens its image consists of two mutually perpendicular lines at a distance from each other and lying in perpendicular planes this defect is known as astigmatism तो यह आपको यहाँ पर figure बनाना है astigmatism में यह है आपका lens यह आपका यहाँ पर axis है ठेक है यह आपका यहाँ पर point object है O इसमें जो हाँ आपका image बना रही है एक आपकी point M B बना रही है एक आपकी point S B बना रही है और दोनों आपकी क्या है यहाँ पर दोनों एक दूसरी की mutually perpendicular है यह आपका horizontal line पर और यह आपका vertical line पर दोनों एक दूसर के यहाँ पर mutually perpendicular है फिर लिखा है let us consider a point object O placed far off the axis हमने point object O का है पर consider कर रखा जो आपके axis से यहाँ पर बहुत दूर है फिर बोला है था raise from O passing through the meridian plane M1 M2 of the lens जो आपके हैं पर point object O है इसके जो आपके raise pass कर रही है सबसे पहले आपके यहाँ पर meridian plane से आपर pass कर रही है meridian plane क्या हुआ meridian plane आपके M1 M2 है M1 M2 यह हो था आपका meridian plane meridian plane क्या होता है जिसमें आपके point object और क्यों से लाई कर रहे है axis आपके लाई कर रहे है जिसमें आपका point object और axis लाई कर रहे है से हम कहते है meridian plane तो M1 M2 क्या आपका meridian plane है तो लिखा था raise from O passing through the meridian plane M1 M2 of the lens meet in a horizontal line at M तो एक हाँ पर meet कर रही है raise यह आपकी point M पर meet कर रही है यह जो आपके raise जा रही है आपके marginal raise भी कह सकते हो क्योंकि access से दूर है तो एक हाँ पर meet कर रही है यह आपकी point M पर meet कर रही है कौनसी जो आपके meridian plane से होके जा रही है M1 M2 आपके meridian plane है ठीक है तो यहीं चीज़ आपके लिखिए the raise from O passing through the meridian plane M1 M2 of the lens meet in a horizontal line at M कहा पर meet कर रही है M जो आपके horizontal line यहाँ पर बंड़ी है यहाँ पर यहाँ आपके meet कर रही है यह race फिर लिख है while those passing through sagittal plane S1 S2 meet in a vertical line at S sagittal plane क्या हुआ यह है आपका sagittal plane sagittal plane क्या करता है lens को आपके दो इससे में आपर काट देता है तो उससे जो आपके यहाँ पर race pass कर रही है यहाँ आपके sagittal plane से race pass कर रही है S1 S2 से यह पर काम meet कर रही है यहाँ आपके यहाँ पर S point में हाँ पर meet कर रही है while those passing through sagittal plane S1 S2 meet in a vertical line at S यहाँ आपके point S में हाँ पर meet कर रही है जो आपके vertical line यहाँ पर बन रही है तो यह पको इमेज़े हैं पर फर्म होरी है इस से जो आपको दंट ह। जो पर ऐसे हम कहते हैं आप PV Cin ब क्रहिए कि एपिस होरे है क्या जो अंट पर अचेक्से से बहुत दूर है फिर मेरिडियंट्र, एमडिय्ट है पर मेरेडियไम क्या है जो आपि यहाँ पर रेजश कर रही है और च्र Jáपका पोंट एमपी यहां पर मेट रही है अब दोनों आपके जहां क्या है ? दोनों एक डूसरे के हैं आपर mutually perpendicular है यह हो गया और यह हो गया दोनों एक क्या है दूसरे के mutually perpendicular है तो इस type जो आपको defect है आपर show होने होने मिल रहा है यह आपका astigmatism defect होता है ठीक है ? जो आपका 30 आपड दिफेक्ट है तो इस तरीक से आपको शो करना है और इस तरीक से आपको यहाँ पर explain यह करना है फोर्थ के है फोर्थ आपका defect आता है curvature defect लिखा है इसके बारे में लिखा है कि even if a lens is free from spherical aberration coma and astigmatism the image of an extended plane object oo dash is curved अगर आपके यहाँ पर lens spherical aberration से free हो गया अगर आपके यहाँ पर images मिल रही है वह आपको curved images मिल लिए इस हम कहते हैं आपके यहाँ पर image कुछ ऐसे बननी चाहिए लेकिन image आपकी बन रखी कुछ ऐसे हैं आपर फिर क्या लिखा है यहाँ पर आपका फिर लिखा है कि if a screen be placed at eye perpendicular to the axis अगर यहाँ पर मैं आई पर जो आपके एक्से के perpendicular मैं screen यहाँ पर प्लेस करता हूं the complete image will not be in focus जो आपकी image आपर बनेगी आप यह फोकस में नहीं बनेगी जो आपकी image will not be in focus इस टापके defect का हम कहते हैं यहाँ पर curvature तो curvature में आपको इस टापके यहाँ पर defect बनाना पड़ेगा ठीक है अगर हम यहाँ पर spherical aberration को रोकने के लिए coma curvature और astigmatism defect को रोकने के लिए हम क्या कर रहे हैं यह बीच में stopper यूज कर रहे तो आपका हो क्या रहा है इमेज नहीं मिले हैं जो आपको object की आपर image है तो इस टापके defect का हम कहते हैं यहाँ पर distortion defect this defect is called distortion फिर लिखा है this is because the chief rays जो आपकी chief rays क्या होती है जो आपके यहाँ पर stopper के बीच से जा रही है जैसे यह आपका stopper है यहाँ पर center है stopper का ठीक है तो stopper के बीच से कौन से जा रही rays एक आपकी यह आली rays होगी और यह आपकी बीच वाली rays होगी तो आपकी stopper के बीच से यहाँ पर जा रही है तो लिखा है this is because the chief rays forming images of different point on the object passed through different portion of the lens तो lens के अलग-लग portion से जाने के खारण यह आपकी यहाँ पर images कुछ ऐसे बन रही है यह आ यहाँ पर lens से अलग-लग portion से जाने के खा रहे हैं यह आपका stopper होगी है बीच में अब यह आपके आपके आपर point object है ठीक है जो आपके access से बहुत दूर है तो यहां से क्या जा रहा है यहां से आपका यहाँ से आपका rays जा रही है तो अलग-लग points से यहाँ पर जा रही है different parts से जा रही है तो आपको यहां पर मैगनिफिक्शन भी अलगलग टाप का मिल रहा है तो लिखा है कि इस इस विकॉस चीफ रेस फॉर्मिंग इमेजिस और इफरेंट पॉइंट से अब यहां पर भी हो सकता है या यहां पर भी आपका अब्जेक्ट साइड हो या तो आपका स्टॉपर यहां पर इमेज साइड भी हो सकता है तो दोना आपका यहां पर हो सकता है मैंना भी यहां पर आपका अब्जेक्ट साइड बना रहा का स्टॉपर यह स्टॉपर आपका इमेज साइड भी हो सकता है तो यह स्टॉपर के इसका राणी आपकी जो इमेज बनी है कुछ कर्व टाइप की इमेज आपकी यहाँ पर बन रही है ठीक है तो यह होता है आपका distortion defect तो इसमें आपने पास्ट एक इफेक्ट पढ़े पहला आपका तो इस तरीक से पूरा आपके अंसर लिखना है बोनो क्रोमेटिक अबरेशन होती है ठीक है तो यह आपका प्रॉपर अंसर है इसका मिलते नेक्स्ट वीडियो पर थैंकिए फॉर रॉचिंग वीडियो